Hey guys, welcome to NCERT zone. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका नाम पहली बार सुना हो। जब भी नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स की बात आती है तो हमारे जहन में, ज़्यादातर हमारे जहन में जो नाम आता है वो अर्जुन अवार्ड का आता है या द्रोणाचार्य अवार्ड का आता है या फिर खेल रत्न पुरस्कार का आता है। ठीक है, तो इस तरीके के जो पॉपुलर अवार्ड्स हैं उसको तो हम याद रख लेते हैं, लेकिन कुछ नाम को हम भूल जाते हैं, जिनमें से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम आपके लिए हो सकता है। ऐसे ही क्वेश्चंस एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं जो कि ज़्यादा पॉपुलर नहीं होते हैं या फिर लोग जिनको इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। तो Maulana Abul Kalam Azadi one of the important questions आपके लिए हो सकता है अपकमिंग एग्जाम्स में, तो इसको हम पढ़ेंगे। जैसा कि आपको पता है हमारी सीरीज चल रही है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स की, तो इससे पहले चार स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में हम बात कर चुके हैं, जिनमें से अर्जुन अवार्ड के बारे में हमने बात किया था, उसके बाद खेल रत्न पुरस्कार के बारे में बात किया था, द्रोणाचार्य अवार्ड के बारे में बात किया था और ध्यानचंद अवार्ड के बारे में बात किया था। तो अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। वीडियो का जो आई बटन है वो मैं लगा दूंगा, तो वहाँ से भी क्लिक करके आप डायरेक्ट वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी। ये देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो है इसको एब्रीविएटेड फॉर्म में मक्का भी कह दिया जाता है। मक्का, ठीक है, MAKA भी कह दिया जाता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी को। और ये एक स्पोर्ट्स ऑनर है इंडिया का। अभी देखिए, जितने भी स्पोर्ट्स ऑनर है वो किसी न किसी स्पेसिफिक कामों के लिए दिया जाता है, तो ये स्पोर्ट्स के सेक्टर में दिया जाता है, हमें पता है, लेकिन स्पोर्ट्स के फील्ड में किसे दिया जाता है इसकी हम बात करेंगे। क्या ये किसी प्लेयर को दिया जाता है या फिर किसी कोच को दिया जाता है, तो किसे दिया जाता है इसकी ही हम बात करने वाले हैं। इस अवार्ड का नाम कैसे पड़ा, तो नाम जैसा कि आपको नाम देख के पता चल रहा होगा कि अबुल कलाम आज़ाद के नाम पे इस अवार्ड का नाम रखा गया है। और ये अबुल कलाम आज़ाद कौन थे, तो देखिए इन्हें मौलाना आज़ाद भी कहा जाता है और ये one of the senior leaders थे। इंडियन इंडिपेंडेंस जो मूवमेंट था उसमें इन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था। और जब इंडिया आज़ाद हुआ, जब हमारा देश आज़ाद हुआ, तो उस टाइम के सबसे पहले मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन यही बनाए गए थे। कौन? अबुल कलाम आज़ाद। तो उन्हीं के नाम पे इस अवार्ड का नाम रखा गया है। ये देखिए, ये अवार्ड जो है एनुअली दिया जाता है ministry of youth affairs and sports के द्वारा। तो एक बात तो आप रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए कि जो भी स्पोर्ट्स अवार्ड होंगे वह किसके द्वारा दिया जाता है, तो वो दिया जाता है ministry of youth affairs and sports के द्वारा। और अभी हमारे ministry of youth affairs and sports के मिनिस्टर कौन है, तो किरण रिजिजू है। अभी देखिए, ये अवार्ड जो है ये किसे दिया जाता है, तो ओवरऑल टॉप परफॉर्मिंग यूनिवर्सिटीज़ को दिया जाता है। ठीक है, ऐसी तो जो यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स को प्रमोट करते हैं, कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स को प्रमोट करते हैं, अपनी यूनिवर्सिटी में बढ़ चढ़ के आयोजन करवाते हैं स्पोर्ट्स का, ताकि स्पोर्ट्स क्या हो सके, प्रमोट हो सके, तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ को ये अवार्ड दिया जाता है। तो बिल्कुल गांठ बांध लीजिए कि जो मौलाना आज़ाद ट्रॉफी है यह किसको दी जाती है, किसी स्पेसिफिक प्लेयर को नहीं दी जाती, किसको दी जाती है, तो यूनिवर्सिटीज़ को दी जाती है। क्लियर है? ओके। अभी देखिए इसको इनिशिएट कब किया गया था, कब इसकी शुरुआत की गई थी, तो 1956 टू 1957 के बीच में, आप कह सकते हैं कि 1956 में इसकी शुरुआत की गई थी और अभी तक 64 बार इस ट्रॉफी को दिया जा चुका है 2020 तक, यानी कि 64 टाइम्स इसको दिया जा चुका है डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को। अगर 2020 की बात करें, हालांकि क्योंकि अभी 2021 में अनाउंसमेंट नहीं किया गया है इस अवार्ड का, तो 2020 में 2020 तक क्या क्या मिलता था इस अवार्ड के साथ। तो 2020 तक की अगर बात करें तो इसमें एक तो ट्रॉफी दी जाती थी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी दी जाती है, ठीक है। साथ ही साथ कैश प्राइस दिया जाता है 15 लाख का, कितना, 15 लाख का कैश प्राइस दिया जाता है फर्स्ट जो पोजीशन पे आती है यूनिवर्सिटी उसको। वहीं पे अगर हम बात करें सेकंड एंड थर्ड प्लेस जो यूनिवर्सिटी प्राप्त करती है, यानी कि द्वितीय और तृतीय स्थान जिनको मिलता है, जिन विश्वविद्यालय को मिलता है, उन्हें क्या दिया जाता है, तो उन्हें जो सेकंड पोजीशन पे आते हैं उनको 7.5 लाख रुपीस दिया जाता है और जो थर्ड पोजीशन पे आते हैं उनको 4.5 लाख रुपए यानी कि 4.5 लाख रुपीस दिया जाता है। चलिए, ऑब्जेक्टिव क्या है इस ट्रॉफी के आवंटन का, यानी कि इस अवार्ड को क्यों दिया जाता है। तो जो भी चीज़ें दी जाती है, लाइक आपको अवार्ड मिलता है या फिर आपको कुछ इंसेंटिव मिलता है, तो उसके पीछे कुछ ना कुछ मकसद होता है आपको मोटिवेट करने का। तो ये ट्रॉफी दिया जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि ऐसे यूनिवर्सिटीज़ जो गेम्स को प्रमोट करती है उन्हें मोटिवेट करने के लिए, ताकि वो एक्सेल कर सके in the field of sports और भी सारे लोगों को जोड़ सके, स्पोर्ट्स के तरफ उनका इंटरेस्ट बढ़ा सके, तो इसीलिए ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को। अभी देखिए ये अवार्ड एनुअली दिया जाता है, ठीक है। किसके किसके साथ दिया जाता है, तो एनुअली दिया जाता है। जितने भी नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स हैं वो सबका जो आवंटन है वो सब एक ही बार में दिया जाता है, ठीक है। टोटल अगर आपसे पूछा जाए कि कितने नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स हैं तो आप बताएंगे 6 है, ठीक है। तो इन सब को एक साथ दिया जाता है। कब दिया जाता है, तो जनरली यूजुअली दिया जाता है ये 29 अगस्त को दिया जाता है, ठीक है। और कहाँ पे दिया जाता है, तो प्रेसिडेंट के द्वारा दिया जाता है, जो हमारा राष्ट्रपति भवन है, प्रेसिडेंशियल प्लेस, वहाँ पे दिया जाता है। अभी देखिए जो 6 यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका काफ़ी दबदबा रहा है इस अवार्ड को लेने में, ठीक है।
6 यूनिवर्सिटीज़ ने इसे कई बार जीता है, जैसे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी हो गया अमृतसर का, इसने इस ट्रॉफी को 22 बार जीता है। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बढ़िया स्पोर्ट्स का कल्चर होगा इस यूनिवर्सिटी में, कितना ज़्यादा प्रमोट किया जाता होगा स्पोर्ट्स को इस यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो टोटल 22 बार मिल चुका है किसे, गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर में है इसको, और मोस्ट रिसेंटली इसे मिला था 2017-18 वाला ट्रॉफी इसे ही मिला था। वहीं पे पंजाब यूनिवर्सिटी की बात करें जो कि चंडीगढ़ में है, इसे 15 बार मिल चुका है और रिसेंटली इसे 2020 का विनर भी यही है, ठीक है। वहीं पे दिल्ली यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने इसे कितनी बार अभी जीता है, 14 बार जीता हुआ है, ठीक है। तो बस इतना ही था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है इस अवार्ड से किसी भी एग्जाम में, वनडे एग्जाम में खास करके, तो इसको बहुत ही अच्छे से देखिएगा और हो सके तो रिवाइज भी कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लास्ट अवार्ड की बात करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि 5 अवार्ड्स ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। तो जो लास्ट हमारा नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड है उसको हम उस पर चर्चा करेंगे, जो कि है खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को NCERT zone को, तो प्लीज़ कर दीजिए सब्सक्राइब, लाइक करिए, कुछ नहीं जाता है, फ्री का लाइक आता है। अगर लाइक करिएगा तो हमें मोटिवेशन मिलेगी। और वैसे तो मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो फिर हम डीमोटिवेट हो जाएंगे, वीडियोज़ नहीं बना पाएंगे, लेकिन मैं बनाता रहता हूँ क्योंकि उम्मीद है, आशा करता हूँ कि किसी न किसी दिन आप लाइक करना शुरू करेंगे और शेयर भी करना शुरू करेंगे। चलिए तो बस लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ अगर PDF file download करना चाहते हैं इस वीडियो की तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, साथ ही साथ whatsap group का लिंक मिल जाएगा। तो उन दोनों पे क्लिक करके आप ऐड हो सकते हैं हमारे दोनों ग्रुप में। साथ ही साथ हम फेसबुक पे भी हैं और इंस्टाग्राम पे भी है। तो इंस्टाग्राम पे हमारी आईडी है NCERT zone के नाम से, वहाँ पे जाके आप हमें फॉलो कर दीजिए और फेसबुक पे जाके हमें वहाँ पे लाइक कर दीजिए। चलिए मिलते हैं, till then bye bye, take care.